जय हिंद। Platform by Navin Kumar Singh private limited में आपका स्वागत है। बिहार शिक्षक भर्ती 2023 अभी अगर आप स्टेट दिए होंगे और इस बार एग्ज़ाम भी अभी जस्ट आपका टीचर का हुआ है, लेकिन आप कल परसों का एक पेपर का कटिंग देखे होंगे, उसमें स्पष्टतया बताया गया है कि एक लाख टीचर की वैकेंसी आपको जल्द देखने को मिल सकती है दोबारा से, यानी पुनः, जिसमें कि सिक्स टू एट में अच्छी खासी सीटें रहने की संभावना है, लगभग पचास हज़ार पचपन हज़ार प्लस ही सीटें रहने की संभावना है और पंद्रह अक्टूबर तक नोटिफिकेशन भी इसका आ सकता है, क्योंकि इसके साथ में आपका नाइन टेंथ अलेवन ट्वेल्थ का भी वैकेंसी ठीक ठाक रहने की बातें कही गई है। अब सवाल ये उठता है, दो तीन प्रश्न है, निश्चित रूप से ये आपको जानना चाहिए कि Class 6 to 8 के संदर्भ में ये वीडियो बना रहे हैं, बाकी के बाकी का जितना भी नाइन टेंथ अलेवन ट्वेल्थ का मामला है लगभग वो क्लियर है, लेकिन आगे दूसरे वीडियो में उस चर्चा उसका भी करेंगे। लेकिन सिक्स टू एट के संदर्भ में दिक्कत या confusion कहाँ कहाँ है, कॉम्बिनेशन एक बड़ी समस्या है, क्योंकि आज भी एक गर्ल्स कैंडिडेट आई थी और उसका कॉम्बिनेशन मैच नहीं कर पा रहा था, जिसको लेकर के बड़ी परेशान थी। तो वैसे स्टूडेंट की संख्या बहुत ज़्यादा है, अभी हम कॉम्बिनेशन पर भी चर्चा करेंगे। इसके अलावा सिक्स टू एट के संदर्भ में संभावित सिलेबस पर भी हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम आगे देखते हैं कि ये यही पेपर का आपका कटिंग है, दैनिक भास्कर का आप देख रहे हैं, इसमें स्पष्टतया लिखा हुआ है शिक्षक भर्ती का दूसरा चरण अक्टूबर से प्रारंभ होगा, नवंबर में परीक्षा और दिसंबर में रिजल्ट जारी करने का लक्ष्य रखा गया है। कुल मिलाकर के कहा जाए तो एकदम समय आपके पास नहीं है और जितनी फास्ट फास्ट अभी आयोग हो गई है, जितने फास्ट तरीके से बिहार सरकार सारा कुछ करवा रही है, तो निश्चित रूप से ये उम्मीद कर सकते हैं कि बहुत ज़्यादा समय आपको नहीं मिलने वाला है। दो महीने से ढाई महीने में सारा कुछ आपका क्लियर होने की संभावना है। पंद्रह अक्टूबर तक नोटिफिकेशन भी आने की संभावना है और एक लाख शिक्षकों की आएगी वैकेंसी। इसमें भी आप देख रहे हैं कि सिक्स टू एट लगभग बावन हजार वैकेंसी सिक्स टू एट में पंद्रह अक्टूबर तक आवेदन प्रक्रिया, नौ से बारह तक के रिक्त रह गए पद और नए पदों को जोड़कर उच्च और उच्चतर माध्यमिक की वैकेंसी दी जाएगी। अब हम मूल बातों पर आते हैं आगे। आप देख रहे हैं ये 2019 में 2019 में जो वैकेंसी आपकी आई थी स्टेट का, उसी संदर्भ में एक नोटिफिकेशन दिया गया था 2019-20 में शिक्षकों के नियोजन की कार्रवाई एवं प्रक्रिया से संबंधित। हमको लगता है कि उस समय जो आपका दिया गया था सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन का यहाँ पर चर्चा किया गया है और यही सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन मैक्सिमम संभावना रखिए कि आगे भी कंटिन्यू किया जाएगा, मैक्सिमम संभावना रखिए। और नोटिफिकेशन जब इस बार का आ जाएगा तब वो 100 परसेंट आपका क्लियर होगा। और ये पिछली बार के आधार पर ये सारा सूचना आपका है और ज़्यादा संभावना है कि जो भी पिछली बार दिया गया था मैक्सिमम चीज़ को कंटिन्यू किया जाता है उस कॉम्बिनेशन को। आप देख रहे हैं कि इसमें हम सिक्स टू एट पर चर्चा करेंगे, ऊपर में वन टू फाइव के बारे में दिया हुआ है इसके ऊपर, लेकिन यहाँ से आपका सिक्स टू एट के बारे में चर्चा है। इसमें लिखा है कि उच्च प्राथमिक कक्षाओं यानी मध्य विद्यालय यानी सिक्स टू एट के बारे में प्राथमिक और उच्च प्राथमिक, उच्च प्राथमिक हो गया आपका सिक्स टू एट के लिए आवश्यकता अनुसार आवश्यकता अनुसार निम्नांकित विषय के पद पर शिक्षकों के नियोजन हेतु शैक्षणिक योग्यता निम्नवत होगी, यानी शैक्षणिक योग्यता क्या होगी इस पर चर्चा किया गया है। तो इसमें शैक्षणिक योग्यता का जहां तक सवाल है, यहां आपका कहा गया कि स्नातक गणित विज्ञान के शिक्षक शैक्षणिक योग्यता, यानी कि ग्रेजुएशन में जिनका मैथ है और साइंस है, तो मैथ और साइंस में तीन कंडीशन दिया हुआ है। एक तो गणित भौतिकी रसायन में स्नातक आपका होना चाहिए, अथवा रसायन वनस्पति विज्ञान एवं जंतु विज्ञान में स्नातक होना चाहिए, अथवा बीसीए योग्यताधारी होना चाहिए, अथवा एनसीटीई 2014 के तहत इंजीनियरिंग से स्नातक जिसमें विज्ञान एवं गणित की विशेषज्ञता हो और बीएड में नामांकन हेतु पात्रता निर्धारित की गई हो। तदनुरूप वैसे अभ्यर्थी जो इंजीनियरिंग से स्नातक जिसमें विज्ञान और गणित की विशेषज्ञता हो तथा बीएड या बीटेट उत्तीर्ण हो, स्नातक गणित एवं विज्ञान विषय से विषय में मध्य विद्यालय के शिक्षक पद पर नियोजन के पात्र होंगे। यानी यहाँ स्पष्ट है साइंस और मैथ सब्जेक्ट की चर्चा की गई है। अगर ग्रेजुएशन में आपका फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ का कॉम्बिनेशन है या फिर बॉटनी जूलॉजी मैथ का कॉम्बिनेशन है या इंजीनियरिंग में आप स्नातक किए हैं या बीसीए है, तो आप सिक्स टू एट में मैथ और आ, साइंस शिक्षक बनने के योग्य हैं। एक तो ये हो गई। दूसरा अब यहाँ पर आपको देखना है कि स्नातक सामाजिक विज्ञान के शिक्षक, उसके लिए शैक्षणिक योग्यता क्या है, यहाँ पर आपको गौर करना है। यहाँ लिखा हुआ है कि इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, यहाँ देखिए दर्शन शास्त्र, अर्थशास्त्र, मनोविज्ञान, समाज शास्त्र में स्नातक स्तर में किसी दो विषय में उत्तीर्ण, किंतु एक पठित विषय इतिहास या भूगोल अवश्य हो अथवा बीकॉम। अब यहाँ पर आप देखिए, पहले क्या कहा जाता था, आपको नाइन टेंथ में देखे होंगे इस बार, हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी, ज्योग्राफी, चार पेपर का कॉम्बिनेशन बनाया गया था। चार में से दो पेपर का कॉम्बिनेशन बनना था, जिसमें एक इतिहास या भूगोल अवश्य होना चाहिए था। यहाँ पर आपको ये चार पेपर के अलावे दर्शन शास्त्र के बारे में भी कहा गया, मनोविज्ञान के बारे में भी कहा गया है, समाज शास्त्र के बारे में भी कहा गया है। अब देखना यह है कि इस बार का जब नोटिफिकेशन आएगा तो क्या ये तीन विषय कंटिन्यू रहेंगे अथवा उसी चारों में से कॉम्बिनेशन बनाया जाएगा। लेकिन इस तीन विषय के अलावे भी बहुत स्टूडेंट परेशान हैं जिनका कि कॉम्बिनेशन पूरा नहीं हो पा रहा है। मान लीजिए किसी का साइकोलॉजी ऑनर्स है, साथ में सोशलॉजी सब्सिडरी है, एक विषय हिस्ट्री सिर्फ आता है। इसी तरीके से हिस्ट्री है, उसके बाद साइकोलॉजी है, इंग्लिश है, हिस्ट्री है, साइकोलॉजी है, हिंदी है। मतलब इस तरह के बहुत सारे कॉम्बिनेशन ऐसे हैं कि स्टूडेंट ग्रेजुएशन तो कर लिया है, बीएड भी कर लिए हैं, लेकिन उनका कॉम्बिनेशन पूरा नहीं होने के वजह से सारा मेहनत बेकार होता हुआ प्रतीत होता है। तो ऐसी स्थिति में वीडियो बनाने के पीछे भी मेरा मकसद यही था कि जो भी इस तरह के स्टूडेंट होंगे सारे इस कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट मोबाइल नंबर सहित करेंगे, जिनका भी कॉम्बिनेशन पूरा नहीं हो रहा होगा। ये पर्सनल मेरे तरह से, मेरे तरफ से सजेशन है। और सौ, दो सौ, पाँच सौ की संख्या में आपस में आप लोग इस तरह के जो भी प्रभावित छात्र हैं ग्रुप बनाएं और शिक्षा विभाग में आप जरूर जा करके अपनी अर्जी दें, अपनी परेशानियों को बताएं कि सर इसमें हमारी क्या गलती है, शुरू से हम लोगों को बीएड करने से रोक दिया रहता तो आज हमारे साथ ये स्थिति नहीं रहती। इतने मेहनत करने के बाद आखिर हम लोग क्या करेंगे, इस कॉम्बिनेशन का शिकार हम सिर्फ हम ही लोग क्यों? तो ऐसी परिस्थिति में शिक्षा विभाग ही इसका कोई निपटारा कर सकती है, कोई इसका निदान निकाल सकती है, बाकी कोई भी ऑप्शंस इसका नहीं है। तो जो भी परेशान छात्र हैं कम, कम, इसके कमेंट बॉक्स में मोबाइल नंबर सहित कमेंट दें और आपस में ग्रुप बना करके एकजुटता बनाएं और शिक्षा विभाग में अपनी अर्जी दें।
इसके अलावा इसके बाद देखें बीकॉम वाले के बारे में भी चर्चा की गई है। इसके अलावा ग में लिखा हुआ है कि स्नातक भाषा के शिक्षक शैक्षणिक योग्यता हिंदी के लिए स्नातक स्तर पर पठित हिंदी विषय अर्थात सहायक विषय अथवा प्रतिष्ठा, यानी कि सब्सिडरी अथवा मेन विषय ऑनर्स सब्जेक्ट के रूप में अगर है, तथा अंग्रेजी के लिए स्नातक स्तर पर पठित अंग्रेजी विषय अथवा सहायक विषय अथवा प्रतिष्ठा के रूप में रखा गया हो सिक्स टू एट में वो भी भर सकते हैं। संस्कृत भाषा के शिक्षक में संस्कृत संस्कृत में स्नातक या शास्त्री की डिग्री होनी चाहिए। उर्दू शिक्षक शैक्षणिक योग्यता आलिम तथा डिग्री अथवा उर्दू भाषा में स्नातक होना चाहिए। और लिखा हुआ है कि जिला के विभिन्न इकाइयों में रिक्त पदों की सूचना प्राप्त कर रोस्टर पंजी का भरना अपेक्षित है। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि पूरा का पूरा उसका डिटेल आपका दिया गया है। तो अब तो देखना है कि जब भी सिक्स टू एट की वैकेंसी आएगी कि क्या इसमें कुछ बदलाव होता है। <coughs> सॉरी, जनरली बदलाव नहीं होता है, वो कंटिन्यू किया जाता है। तो कुल मिलाकर के यही है, एक संभावित सिलेबस पे हम चर्चा कर देते हैं जिससे कि आपको तत्काल तैयारी करने में मदद मिले। संभावित सिलेबस की बात करें सिक्स टू एट का, तो इसमें मेन पेपर जो आपका होगा 80 मार्क्स का होगा, यानी टोटल 120 मार्क्स का एग्जाम होगा। और इसमें bpsc जो एग्जाम bpsc निश्चित रूप से कंडक्ट करेगी, 120 मार्क्स का एग्जाम लेगी, 80 मार्क्स मेन पेपर होगा। अब इसमें देखिए जिनका एसएसटी है, सामाजिक अध्ययन है, तो हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी, ज्योग्राफी, ये चारों सब्जेक्ट पढ़ना होगा और इससे 80 मार्क्स का आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा, 80 मार्क्स का। और जिनका साइंस और मैथ है, जिनका कॉम्बिनेशन में साइंस और मैथ है, साइंस और मैथ है जिनका, तो उनके लिए आप देख रहे हैं कि साइंस और मैथ के लिए <coughs> फिजिक्स पढ़ना होगा, केमिस्ट्री पढ़ना होगा, बायो पढ़ना होगा, मैथ पढ़ना होगा, यानी 80 मार्क्स आपका यही चार सब्जेक्ट मिला करके पूछा जाएगा। अब सवाल ये उठता है कि Class 6 to 8 के लिए आपका ट्वेल्थ लेवल तक का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। और जिस तरीके से इस बार वन टू फाइव में आप देखें कि क्वेश्चन का लेवल क्या रहा, तो चौंकाने वाला पूरी तरीके से रहा। हो सकता है कि सिक्स टू एट वाला क्वेश्चन पेपर भी पूरी तरीके से आपको चौंकाने वाला मिले, इसमें कोई आश्चर्य वाली बात नहीं होगी। इसलिए इसमें लेवल आपको उसी हिसाब से अपना बढ़ा करके चलना होगा। ये तो 80 मार्क्स का हो गया, और बाकी 40 मार्क्स में आप देख रहे हैं कि प्राथमिक गणित, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, मानसिक क्षमता परीक्षा, परीक्षण, भूगोल, विज्ञान, सामान्य जागरूकता, ये सब सिलेबस आपका बाकी 40 मार्क्स के लिए आपका रह सकता है। तो अब इसमें देखना ये है कि platform के तरफ से, चूंकि समय अब बिल्कुल भी आपके पास नहीं है, Class 6 to 8, 9, 10th, 11, 12th के लिए 19 सितंबर से न्यू बैच आपकी आ रही है। संभावित रिजल्ट का 18 सितंबर डेट था, इसलिए 19 सितंबर से हमने बैच दिया है। वैसे भी जो स्टूडेंट इस बार स्टेट 9, 10th, 11, 12th के लिए दिए होंगे उनको पता होगा कि हम पास करेंगे कि नहीं पास करेंगे। अगर आपको लग रहा होगा कि हम पास करेंगे तो आपके पास समय नहीं है, आप एकदम तैयारी में लग जाएं और 19 सितंबर से आपका पूरा का पूरा platform का platform by navin kumar singh Bhikhna Pahari centre हमारा saidpur More Bhikhna Pahari centre पर ऑफलाइन मोड में और Online मोड दोनों मोड में बैच इसका स्टार्ट होगा। और अभी जस्ट एक दूसरा वीडियो हम बनाएंगे जिसमें कि पूरा बैच का हम चर्चा करेंगे कि बैच किस तरीके से आएगी। तो ये बैच आप 19 सितंबर से आपका अगर Online बाय करिएगा तो platform by navin kumar singh app उसके लिए डाउनलोड करना होगा, platform by navin kumar singh app download करना होगा और ऑफलाइन के लिए हमारे Bhikhna Pahari centre पर आना होगा। तो उम्मीद करते हैं कि सिलेबस और ये चंद जो आपका confusion था ये क्लियर हो गया होगा। अब इसके बाद हम दूसरा वीडियो आपका संभावित बैच के बारे में हम बनाने जा रहे हैं। धन्यवाद।